10 नवंबर Sukrawar के दिन धनतेरस है और धनतेरस पर आपको बहुत ही आसान सा उपाय करना है साबुत धनिए से। बहुत ही अचूक उपाय है। पूज्य गुरुदेव की ही कथा सुन करके समझाने का पूरा प्रयास करूंगी। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन सुख समृद्धि के लिए धनतेरस के दिन आपको यह लाभकारी उपाय जरूर करना चाहिए। धनतेरस पर धन्वंतरी देव समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे, इसीलिए आपको धनतेरस पर साबुत धनिए का यह अचूक उपाय करना है। धन्वंतरी देव जब समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे तो उनके हाथों में अमृत से भरा कलश था। इसी वजह से धनतेरस के दिन बर्तन खरीदने की परंपरा है। पूज्य गुरुदेव के अनुसार आप कुछ भी ले सकते हैं, जरूरी नहीं है कि आप सोना चांदी ही आपको लेना है, आप बर्तन भी ले सकते हैं या कोई अन्य चीज़ भी आप ले सकते हैं। आइए जानते हैं कि आपको किस प्रकार से उपाय को करना है। धनतेरस के दिन आपको साबुत धनिया खरीदना है। ध्यान रखें आपके घर में कितना ही धनिया पड़ा हो, लेकिन आपको धनतेरस के दिन किसी भी दुकान से साबुत धनिया जरूर खरीद कर ले आना है। अब आप बिल्कुल ध्यान से समझना, यह जो उपाय है आपको सूर्यास्त के बाद ही करना है। अब आपको आपके घर के मंदिर में माँ लक्ष्मी के फोटो के सामने या धन्वंतरी देव की फोटो के सामने आपको ये उपाय करना है। इस उपाय को करने से आपके जीवन में आ रही धन संबंधित परेशानियां दूर होंगी और साथ ही साथ अगर आपके घर में किसी भी व्यक्ति को रोग है तो वह भी दूर होगा, क्योंकि धन्वंतरी जो देव हैं वो आयुर्वेद के देवता हैं और आपके शरीर के सारे रोगों का क्षय करेंगे। आपको साबुत धनिया माता लक्ष्मी के सामने रख देना है और अब आपको एक चांदी का सिक्का या आपके घर में जो भी चांदी की चीज़ है वह आपको साबुत धनिया के अंदर आपको डाल देनी है। अब आपको माता लक्ष्मी के सामने लंबी बाती वाला एक दीपक जलाना है। दीपक के अंदर गौ माता का घी भरना है और दीपक के अंदर आपको एक चुटकी हल्दी डाल देनी है और दीपक को प्रज्वलित कर देना है। और वहीं पर आपको माता लक्ष्मी के मंत्र ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है। 108 बार जाप करने के बाद आपको थोड़ा सा धनिया लेना है और, और उसे ज़मीन में आपको गाड़ देना है। इस उपाय को करने से आपके घर में स्थित लक्ष्मी का वास होता है और आपके घर में धन का आगमन होता है। इसीलिए ज़मीन के अंदर आपको थोड़ा साबुत धनिए के दाने आपको डाल देना है। अब आपको थोड़ा साबुत धनिए के दानों को रसोई घर में धनिए के डिब्बे के अंदर डाल देना है। अब बचे हुए जो शेष धनिया है उसे या तो आप धनतेरस के दिन ही लाल पोटली के अंदर आप बांध करके रख दें, या फिर आप Diwali की रात में यानी कि आपको तीन दिन तक लगातार जाप करना है ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का 108 बार दीपक को प्रज्वलित करके, और तीन दिन बाद Diwali की रात्रि में आपको लाल कपड़े के अंदर साबुत धनिया और एक चांदी का सिक्का मिला करके आपको पोटली बना देनी है। और आपके घर में जहाँ पर आप धन रखते हैं वहाँ पर आप माता लक्ष्मी का स्मरण करते हुए और ओम महालक्ष्मी नमः मंत्र का जाप करते हुए आपको यह पोटली वहाँ पर रख देनी है। ध्यान रखें, जो पोटली है आप धनतेरस के दिन भी रख सकते हैं और Diwali पर भी रख सकते हैं। उपाय को वीडियो के माध्यम से समझाने का पूरा प्रयास किया है। अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना। हर हर Mahadev. वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।